हर्याना डेमोक्रेटिक फ्रंट की नेत्री चित्रा सरवारा ने कहा दुनिया में कोई भी चीज ज्यादा चलती है तो मीडिया की हैडलाइन बदल जाती है लेकिन भारत के किसान इस बात के लिए बधाई के पात रहें कि करीब चार महीने से चल रहा किसान अंदोलन दिन प्र अरिवार में जनम लेने के कारण यह बात दावे से कह सकती है कि वर्तमान में किसान अंदोलन अब उस स्तीती में पहुँच गया है कि अभी नहीं तो कभी नहीं अपने चाहेतों को लाप पहुचाने के लिए केंदर की भाजबा सरकार ने जिन तीन काले क्रिशी कानूनों क जबरन किसानों पर थोपा है उन से किसानों की फसलें और नसलें बरबाद हो जाएंगी किसानों के सासात व्यापारी करमचारी युवाबर्ग और महिलाओं को भी इस कारण अनेको दिक्तों का सामना करना पड़ रहा है आईए रिपोर्ट में देखते हैं कि चित्रा सरवा जब बड़ी-बड़ी कंप्रियां इकठे लेंगी इकठे छानेगी इकठे फीसेगी तो आपको सब सस्ते में मिलेगा लोगों की सेह्मती होगी किसानों की भी कहिना लिए आज 40 साल बार जब उस इलाके में से वो लोग निकले तो क्या देखा उस वक और आज भी अमरीका म लोगे तो 60 लाक फारं मुआ करते थे आज सरफ 20 लाक फारं परजे आज किसान अगर एक रुपे में आज आटा अमरीका में विग रहा है किसान को पहले 50 पैसा मिलता था आज उसमें से सिर्फ 15 पैसा मिलता है आज बेरोजगारी और भुक्मरी और बच्चे वो जिनके पास खाना पूरा ने पढ़ आज अमेरिका में पढ़े हुए हुआ क्या बड़ी बड़ी कंपनियों को उन्होंने लाके कॉंट्राइट फार्मिंग किसानों के साथ करी और उन कंपनियों ने क्या करा कि बीज अपना पर्टिराइजर अपना मशीन अपनी खरीद हम करेंगे बे किसानों के पास कुछ नहीं बचा जो खांदानी पुष्टेनी खेती करते आ रहे थे वो किसान आज हमाँ पर 12 घंटे की किस्ट लगाते हैं अपनी खर्ट्रियों में जाते और यह कुछ सप्राइज की बात नहीं इस सरकार में पिछले साथ 12 घंटे खर्ट्रियों में काम क बड़ने की जो है उसका प्रपोजर डाल लिया है आज 70 प्रतिशत अमरेकी सरकार का बजेट सुर्फ 20 प्रतिशत किसानों को मिलता है बड़ी कमपणी को सब मिलेगा चाहे लोन है चाहे वियायत है चाहे मापी है छोटा किसान मों पुगाई नहीं सकता कमपणियों ने किसा को करते हुए आज किसान बरा जो चोटे चोटे दुकानदार से गाउं के रिपेर की दुकान में बीच की दुकान में चोटे चोटे काम वो बंद हो गये आज अमरीका में हर साल गाउं और रूरल एलाकों के अंतर 1000 स्कूल बंद हो रहा है यह हमारा बभश्य जिसके करफ हम हमारे जड़ी इंतरे से रणाइए